Hello everyone, welcome on my channel. इस वीडियो में हम कंप्यूटर के जितने भी फंक्शन की होते हैं उनके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। कंप्यूटर में 12 फंक्शन की होते हैं और ये F1 से F12 तक होते हैं। और आपने देखा होगा कीबोर्ड में कि ये ऊपर की तरफ रहते हैं। तो हम इस वीडियो में इनके क्या-क्या यूजेज हैं उसके बारे में डिटेल से देखेंगे। तो बिना देर किए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और पहला फंक्शन की हम देखते हैं F1। तो F1 का जो है वो क्या काम रहता है, तो इसका काम है हेल्प। जैसे ही आप F1 function की को क्लिक करेंगे तो आपका हेल्प मेनू खुल जाएगा, ठीक। उसमें आप जाके कोई भी अगर हेल्प चाहिए आपको कंप्यूटर रिलेटेड तो आप उसमें टाइप कर सकते हैं और आपको उसका आंसर उसमें आ जाएगा कि आप ये कीजिए, आप ये कीजिए। तो F1 का काम क्या है आपका, हेल्प करना, ठीक। अगला हम फंक्शन की देखते हैं F2। तो F2 function की जो है उसका क्या यूज है, तो आप F2 function की का यूज करके जो है किसी भी फाइल या फोल्डर को जो है वो रीनेम कर सकते हैं। तो F2 का काम है आप रीनेम करने के लिए इसका यूज करते हैं। ये रीलोड जो है यहाँ पे गलती से टाइप हो गया है, केवल इसका काम है रीनेम का, ठीक। अगला हम देखते हैं F3। F3 function की जो है उसका क्या यूज है, तो ये सर्चिंग के लिए काम आता है। अगर कोई भी फाइल फोल्डर आपको सर्च करना है तो आप F3 function की का यूज करेंगे उसमें। अगला हम देखते हैं F4। F4 function की जो है वो किस लिए यूज होता है, तो इससे आप कंप्यूटर को शट डाउन कर सकते हैं और क्लोज, कोई भी फाइल को क्लोज कर सकते हैं। और F4 का जो यूज है वो अल्ट के साथ होता है। आप अल्ट F4 करेंगे तो अगर आपके जितने भी फाइल या फोल्डर खुले हैं वो एक एक करके बंद होने लगेंगे और जब सारे फाइल आपके बंद हो जाएंगे और फिर आप अल्ट और F4 करेंगे तो आपका जो है कंप्यूटर शट डाउन हो जाएगा। तो F4 जो है वो अकेला काम नहीं करता है, F4 जो है किसके साथ काम करता है, अल्ट के साथ मिलके काम करता है। अगला हम देखते हैं F5 function की। F5 function की का क्या काम है, तो ये रिफ्रेश करता है। आपने देखा होगा कि हम कंप्यूटर को रिफ्रेश करते हैं किससे, राइट क्लिक अगर हम करते हैं माउस से तो रिफ्रेश का ऑप्शन आता है, लेकिन अगर आपको माउस से नहीं करना है तो आप F5 को दबाइए, आपका जो कंप्यूटर है वो रिफ्रेश हो जाएगा। उसके बाद जो है ये रीलोड, अगर आप इंटरनेट ब्राउजर में हैं और आप F5 दबाते हैं तो वो क्या करेगा, उसे रीलोड करेगा, इंटरनेट ब्राउजर में ये रीलोड करेगा, ठीक। अगर आप इंटरनेट ब्राउजर में नहीं है तो ये केवल रिफ्रेश करेगा आपका। उसके बाद जो है F5 का और भी एक यूज है, स्लाइड शो इन पीपीटी। अगर आपको पीपीटी में पावर पॉइंट में स्लाइड शो करना है तो आप केवल F5 को क्लिक कर दीजिए, आपका जो है स्लाइड शो स्टार्ट हो जाएगा। तो इसके तीन यूजेज हैं, आप ध्यान रखिएगा F5 का। एक तो रिफ्रेश करता है आपके कंप्यूटर को, दूसरा आप इंटरनेट ब्राउजर में है तो उसको रीलोड करता है, और तीसरा अगर आप पावर पॉइंट में है तो ये स्लाइड शो में आपकी हेल्प करता है। अगला हम देखते हैं F6। F6 जो है वो फंक्शन की का क्या यूज है, तो ये highlight address bar, address bar जो होता है उसको ये हाईलाइट कर देता है। अगर आप इंटरनेट ब्राउजर में हैं और आप F6 अगर फंक्शन की को प्रेस करते हैं तो आपका जो एड्रेस बार है उसको वो हाईलाइट कर देगा और उसमें आप जो भी सर्च करना चाहते हैं आप उसको सर्च कर सकते हैं। अगला हम देखते हैं F7।
F7 जो FUNCTION KEY है उसका क्या यूज है, तो ये चेक स्पेलिंग, ये स्पेलिंग को चेक करता है F7, ठीक। तो F7 से आप स्पेलिंग चेक कर सकते हैं कि आपका स्पेलिंग सही है कि नहीं, तो F7 का यूज आपका स्पेलिंग चेक में होता है। अगला हम देखते हैं F8 FUNCTION KEY। F8 FUNCTION KEY जो है उसका क्या यूज है, तो ये बूट मेन्यू को ओपन करता है। अगर आपको COMPUTER को बूट करना है तो ये बूट मेन्यू को ओपन करता है F8। अगला हम देखते हैं F9। F9 जो है FUNCTION KEY, उसका क्या काम है, तो रिमूव सेलेक्टेड आइटम। अगर आपने कुछ आइटम को सेलेक्ट कर रखा है, अगर उसको आपको रिमूव करना है सेलेक्टेड आइटम से, तो आप F9 को प्रेस कर दीजिए, तो जो आइटम सेलेक्टेड है वो खत्म हो जाएगा, ठीक इस तरह से। F9 का यूज है, जो अगर आइटम सेलेक्ट है उसको रिमूव करना है तो आप F9 को प्रेस कर सकते हैं। अगला FUNCTION KEY हम देखते हैं F10। F10 FUNCTION KEY का क्या काम है, तो ये माउस राइट क्लिक है। मतलब अगर आपका माउस का राइट क्लिक खराब हो गया है तो आप F10 का यूज कर सकते हैं राइट क्लिक के लिए। लेकिन F10 अकेला काम नहीं करता है, F10 के साथ आपको शिफ्ट का यूज करना होगा। शिफ्ट और F10 आप करेंगे तो जो ऑप्शन आपके राइट क्लिक में खुलते हैं माउस में, तो वही ऑप्शन आपके खुल जाएंगे शिफ्ट और F10 से। तो अगर आपका माउस का राइट क्लिक खराब है तो आप शिफ्ट और F10 use कर लीजिएगा। अगला हम देखते हैं F11। F11 जो FUNCTION KEY है उसका क्या यूज है कि अगर मान लीजिए YouTube पे आप कोई वीडियो देख रहे हैं या ऐसे कोई भी आप वीडियो देख रहे हैं COMPUTER में, और अगर आपको वो फुल स्क्रीन करना है तो आप F11 को प्रेस करेंगे, जैसे ही वो फुल स्क्रीन हो जाएगा, ठीक। तो F11 का काम है आपके वीडियोस को फुल स्क्रीन करना। उसके बाद हम देखते हैं F12। F12 का क्या काम है, सेव एज। अगर कोई भी डॉक्यूमेंट को आपको सेव एज करना है, सेव करना है तो F12 का आप यूज कर सकते हैं। F12 FUNCTION KEY से सेव एज होता है, ठीक। तो होप आपके ये सारे FUNCTION KEY क्लियर हो गए होंगे। एग्जाम में इससे भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, इसलिए मैंने इस टॉपिक को कवर किया है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो please like, share and subscribe to my channel. Thank you.